बेहत चमतकारी हैं, ये पांच फल पेट की गंदगी को कर देंगे क्लीन स्वीप, कब्स की समस्या होगी दूर, सुभा का बोज हो जाएगा हलका, पेट में जब भोजन जाता है, यह छोटी आंत में पहुचता है, यहां भोजन को तोड़ा जाता है, इसे तोड़ने के लिए लिवर और पेट से बहुत सारे एंजाइम और केमिकल निकलते हैं, इन एंजाइम की मदद से भोजन से आवशक पोशक तत्वों की प्राप्ती होती है, जिससे एनरजी बनती है और जिसका हम इस्तमाल करते हैं, लेकिन अत्यधिक गलत खानपान हमारी आंत में ठीक तरह से पच्ता नहीं है और इस कारण पेट में गंदगी जमने लगती है, अगर यह गंदगी बहुत दिनों तक रहने लगे तो भारी कॉंस्टिपेशन होने लगता है और इससे गैस और ब्लोटिंग की समस्या भी बढ़ जाती है, इससे निजात पाने के लिए लोग तमाम उपा डाइटिशियन रतू त्रिवेदी बताती है कि पपीता पेट के लिए काफी फायदेमंध होता है, कब्स की समस्या होने पर पपीता का सेवन जरूर करना चाहिए, इसमें पपैन नामक एंजाइम होता है, जो पाचन क्रिया को बहतर बनाने और प्सकी समस्या को दूर करने म मदद करता है नियमित रूप से रोजाना पपीते का सेवन करने से पेट से जुड़ी समस्याओं से छुटकारा मिल सकता है नमबर टू सेप एक्सपर्ट के मुताबिक सेप में फाइबर भरपूर मात्रा में होता है जो मलत्याग को बढ़ावा देने में मदद करता है इसमें पाइबर भरपूर मात्रा में होता है जो पाचन क्रिया को मजबूत बनाने में मदद करता है इसके सेवन से आंतों में जमा गंदगी बाहर निकल जाती है साथ ही इसमें नारिंजेनिन फ्लेवोनॉइड होता है जो कब्स से छुटकारा दिलाने में मदद कर सकता है नमबर फॉर नाशपाती नाशपाती का सेवन करने से पेट साफ हो सकता है इसमें ऐसे कई पोशक तत्व मौजूद होते हैं जो पाचन क्रिया को सुधारने में मदद करते हैं इसमें फाइबर, फ्रुक्टोज और सोर्बिटोल जैसे तत्व पाए जाते हैं जो मलत्याग क बढ़ावा देने का काम करते हैं इसके नियमित सेवन से कब्ज और पेट से जुड़ी अन्य समस्याओं से छुटकारा मिल सकता है नमबर फाइफ कीवी कीवी में भरपूर मात्रा में पानी और फाइबर होता है जो कब्ज से छुटकारा दिलाने में मदद करता है इसमें ए